हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर एक अनदर वीडियो। और Indiabulls housing finance limited की बात करेंगे इस वीडियो में और समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले दिनों में किस तरह का इसमें Trade हो सकता है और कैसा ये कारोबार करेगा। और प्लस इसका जो रिज़ल्ट भी आना है, Q4 का रिज़ल्ट आना है, तो एक तरह से वो फ्लैट आना चाहिए और उसके हिसाब से थोड़ा सा उतार चढ़ाव हो सकता है। और इसमें जो अगर आप निवेश कर रहे हैं या Trade कर रहे हैं तो कुछ पॉइंट आप लोगों को जानना चाहिए जो नए इन्वेस्टर्स हैं या पुराने भी हैं। और इससे पहले काफ़ी ऊपर के लेवल पे ये कारोबार किया करता था और दो चार वीडियो के माध्यम से भी बताने की कोशिश थी कि इसमें वॉलेटिलिटी काफ़ी होती है और जो ट्रेडर्स होते हैं काफ़ी एक्टिव रहता है, ये 20% 30% एक एक दिन में बढ़ भी जाता है। और आप देखिए 2 महीने के अंदर लगभग 80 रुपये से 100 रुपये से एक तरह से आप मान के चले दुगना हो गया स्टॉक। तो अभी फाइनेंशियल स्टॉक्स में आप देखेंगे कि वॉलेटिलिटी रहेगी और ये काफ़ी नीचे के लेवल पे है। अगर आप फंडामेंटली देखेंगे लगभग 2000 से 3000 करोड़ का इनका सेल्स रहता है क्वार्टरली और प्रॉफिट 500 करोड़ के आसपास का रहता है, 500 से 1000 करोड़ के आसपास। तो कंपनी ठीक ठाक है, dividend भी काफ़ी अच्छा देती है और 2 रुपया फेस वैल्यू है। मार्केट कैप 10,000 करोड़ के आसपास है। जब एक न्यूज़ आई थी, इसमें एलिगेशन लगाए गए थे मैनेजमेंट के ऊपर, तो कॉरपोरेट इशू के कारण, तो उस वक्त लगभग 700-600 के आसपास चला करता था। वहाँ से जब गिरावट हुई तो आप देखिए लॉकडाउन और कोविड-19 की वजह से फिर 80 रुपीज़ तक आ गया। और ऐसा लग रहा था कि जैसे 300 के ऊपर कारोबार कर रहा था, लग रहा था कि ऊपर की तरफ जाएगा और रिजल्ट के हिसाब से, ग्रोथ के हिसाब से ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करता, बट अब नई चीज़ आ गई लॉकडाउन और कोविड-19 की वजह से, तो फिर स्टॉक गिर गया। अब धीरे धीरे ऊपर की तरफ जा रहा है। फिलहाल जिस तरह से अब मार्केट चलेगी, जो फाइनेंशियल स्टॉक्स हैं जिस तरह से कारोबार करेंगे तो उसी के अनुसार ये कारोबार कर सकता है। निवेश से पहले देखिए ये कुछ बातें जानना ज़रूरी है। अगर आप निवेश भी कर रहे हैं तो बड़ा अमाउंट इस स्टॉक में नहीं लगाना चाहिए। अगर आप देखिए 2-3 महीने के अंदर अगर आपको 30% 40% मिलता है तो प्रॉफिट बुक करना चाहिए, सबसे बड़ी बात ये है। और आप देखिए, और जो बड़े स्टॉक्स हैं वो धीरे धीरे बढ़ते हैं। जैसे आप HDFC limited का इसी में अगर पीर ग्रुप में देखेंगे, HDFC limited को देखिए आप, वो आपको लगातार जैसे साल 2 साल 3 साल अगर रखेंगे वो आपको 15-20% प्रॉफिट में रहेंगे आप। तो अगर आप इस वक्त इस स्टॉक को देख रहे हैं तो HDFC limited में आप निवेश करने की सोचिए, इसको Trade करने की सोचिए कि अगर लोअर लेवल पे मिल रहा है, जैसे आप बाय साइड में है, क्योंकि शॉर्ट तो आप ज़्यादातर कर नहीं पाएंगे। शॉर्ट अगर करेंगे तो आपको दूसरे दिन 10% ऊपर सर्किट में, 20% सर्किट में मिल सकता है। तो बेटर देन है कि जो लोअर लेवल पे मिलता है तो रिस्क के अनुसार इसको बाई करने की कोशिश करनी चाहिए। Indiabulls finance Indiabulls housing finance है, जैसे कि आप जानते हैं कि हाउसिंग फाइनेंस इनका काम है। आने वाले दिनों में थोड़ी सी दिक्कतें रहेंगी, बट धीरे धीरे अब ये खुल रहा है और इसमें न्यूज़ें भी काफ़ी आती हैं। अभी आप देख रहे थे कि कुछ कॉर्पोरेट में जिस तरह से कर्मचारियों को निकाला भी जा रहा है, तो इसने भी कब अपने खर्चे कम करने की कोशिश की है। मैनेजमेंट काफ़ी एक्टिव रहता है, बट कोई ना कोई खबर इसमें ज़रूर आ जाती है। इसके वजह से स्टॉक में काफ़ी वॉलेटाइल और उतार चढ़ाव होता है और जब ऊपर के लेवल पे होता है तो गिरावट फिर होती है। जैसे अब ये 230 और 250 के आसपास है, मार्केट में अगर ऊपर की तरफ जाता है तो आप एक लेवल आप लोगों को चार्ट के अनुसार देखेंगे कि कहाँ से ये ब्रेक करके या तोड़ के अच्छी चाल ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखे, तो वो देखने की कोशिश करेंगे। और मार्च में जहाँ से गिरावट हुई थी, मार्च के महीने में जहाँ से गिरावट होती है, हो सकता है कि आपको वहाँ तक भी जाता हुआ दिखे। तो ये दो चार बातें आप लोगों को बताने की कोशिश थी। काफ़ी व्यूअर्स इस स्टॉक के बारे में पूछने की कोशिश कर रहे थे। अगर आपका ये पसंदीदा स्टॉक है तो लोअर लेवल पे जब रहता है तभी इसमें देखने की कोशिश करिए। और जैसे इसमें अगर आप Trade करते हैं तो अगर 10-20% 40% प्रॉफिट मिलता है तो प्रॉफिट भी बुक करने की कोशिश करिए। सिचुएशन के हिसाब से कारोबार करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि नहीं और ऊपर की तरफ जाए तो धीरे धीरे सेल करने की कोशिश करिए। जैसे 100 स्टॉक लिए आपने, 20 सेल करिए, 30 सेल करिए, इस तरह से। अगर आप ऊपर के लेवल में फंस चुके हैं तो कुछ समय देने की कोशिश करिए, क्योंकि अगर स्टॉक अगर बढ़ता है तो वो थोड़ा सा फिर एक तरह से सेटल होने की कोशिश करता है, फिर बढ़ने की कोशिश करता है। जैसे आपने देखा कि ये 125 के आसपास काफ़ी टाइम रहा, तो वहाँ से फिर इसने एक जंप किया, थोड़ा सा 150 के आसपास आया, फिर वो एक तेज़ी रही लगभग 250 के आसपास। अब यहाँ पे कुछ सेटल होगा, कुछ 200 और 170 और 250 के बीच इस तरह से होना चाहिए। अभी चार्ट के अनुसार देखते हैं। देखिए ये बल्क डील हुई थी NSE में और मॉर्गन स्टैनली एशिया सिंगापुर, लगभग 45 लाख के शेयर खरीदे गए, 1.06% स्टेक लिया गया है Indiabulls housing finance limited में और 184 रुपये के भाव पे ये खरीदे गए हैं। तो ये 19 जून को खरीदे गए थे। तो एक तरह से आप समझिए कि मॉर्गन स्टैनली जब इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो यहाँ से अच्छा खासा स्टॉक बढ़ना चाहिए और इसको चार्ट के अनुसार देखने की कोशिश करते हैं। ये Indiabulls housing finance limited का चार्ट लगा हुआ है और इसने जब गिरावट आई थी लॉकडाउन और कोविड-19 के बाद, जब इसमें गिरावट आई लॉकडाउन और कोविड-19 के बाद, देखिए लगभग ये 100 रुपये से 120 रुपये के बीच काफ़ी टाइम रहा और उसके बाद इसने एक ये जंप दिया है। देखिए यहाँ पे ये लगभग 260 रुपये तक गया है। तो अब आने वाले दिनों में देखिए ये अगर 270 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो देखिए ये जो गैप थे जब गिर रहा था ये, तो इसको तो एक तरह से ऊपर जाना है। लेकिन अगर ये लगभग देखिए 260 से ऊपर, 260 और 270 से ऊपर क्लोजिंग देता है ये, तब आप मान के चलिए फिर ये लगभग 300 को क्रॉस करेगा आने वाले दिनों में। और उसके बाद इसका एक तेज़ मूव होगा लगभग 350 तक ये जा सकता है। देखिए एक इसमें जो तेज़ी हुई है अभी, और RSI को अगर आप देखेंगे तो लगभग देखिए ये 84 के आसपास, इसलिए थोड़ा सा इसमें करेक्शन भी होगा, ये नहीं कि एक साथ बढ़ जाएगा। अब जैसे 270 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो अच्छा खासा तेज़ हो सकता है वहाँ से, बट अगर इसमें गिरावट होती है तो लमसम जो 200 का एक अच्छा खासा सपोर्ट है इसका, 205 और 210 का अच्छा सपोर्ट है। जो लेना चाहते हैं तो उनको क्या करना चाहिए, लगभग देखिए ये 170 और 160 के बीच अगर आपको मिलता है आने वाले दिनों में, फिलहाल तो Q4 का रिजल्ट आएगा 2020 का, और अगर जिस तरह से बढ़ा है प्रॉफिट बुकिंग आती है, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग भी आपको बहुत तेज़ी से दिखेगा। अभी इस वक्त स्टॉक बढ़ रहा है तो आपको सपोर्ट जो मिलेंगे, अच्छा खासा सपोर्ट मिलेगा क्योंकि बाइंग चल रही है। देखिए ये कैंडल बने हुए हैं बाइंग के, और इसको आप लोग को मंथली के हिसाब से दिखाने की कोशिश है, क्योंकि इसमें मूविंग एवरेज को भी लगाने की कोशिश करते हैं और मंथली वाइज जो 1-2 महीना, 4 महीना, 5 महीना देखते हैं उसको भी देखने की कोशिश करते हैं। देखिए इसमें ये मूविंग एवरेज है और इस देखिए इस तरह से गिरावट रही पिछले एक साल के अंदर, काफ़ी ये ऊपर के लेवल पे कारोबार कर रहा था और लगातार इसमें जो मार्च में फ़िलहाल इधर गिरावट हुई है लगभग 330 से 350 के तक गया था, वहाँ से ये गिर गिर के लगभग 80 रुपये तक आया। अब देखिए यहाँ पे एक इसको हडल मिल रहा है, अगर मूविंग एवरेज के हिसाब से आप देखेंगे तो ये 250 और 260 के बीच इसका रेजिस्टेंस है। अगर इसको ऊपर क्लोज देता है, ये 260 और 270 के ऊपर क्लोज देता है तो मान के चलिए इसमें काफ़ी अच्छा तेज़ एक तेज़ी हो सकती है। वो तेज़ी लमसम देखिए ये अगर ये 270 के ऊपर क्लोज देता है तो वो तेज़ी एक अच्छी खासी तेज़ी हो सकती है, इसमें 330 तक ये जा सकता है ऊपर के लेवल पे। और मूविंग एवरेज के हिसाब से देखेंगे तो 370 का ये दिखा रहा है। तो इसमें देखिए Indiabulls housing में अगर आपने 150 पे 200 पे अगर आप यहाँ पे भी ले रहे हैं तो कम अमाउंट का लेने की कोशिश करिए। फ़िलहाल इसको जो पकड़ना है लगभग 170 से 200 के बीच इसको देखने की कोशिश करिए और आप कोई भी गिरावट होती है तो वहाँ पे कुछ लेने की कोशिश करनी चाहिए। फ़िलहाल इसका जो ऊपर का जो दिख रहा है अभी, अगर 300 को ये क्रॉस करता है, 330 को क्रॉस करता है, आने वाले समय में रिजल्ट में कुछ अच्छा रहता है, dividend देती है कंपनी। देखिए 37 के आसपास RSI है, इसका रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स जो चल रहा है अभी 37 के आसपास चल रहा है, जो मंथली वाइज है ये, जो लंबे समय के लिए सोचते हैं लगभग 6 महीना, 7 महीना और 1 साल, 2 साल, तो अभी RSI देखिए 37 के आसपास है ये, तो इसमें ऊपर का भी 45 तक जाना चाहिए, यानी मीन्स ये 300 क्रॉस करेगा अभी आने वाले समय में। तो अगर रिजल्ट की घोषणा होती है, डेट की घोषणा होती है, तो ये एक तेज़ी जो रहेगी, जो मार्च से गिरावट हुई है इसमें 330 का एक टारगेट बनता है ऊपर के लेवल का, और मूविंग एवरेज के हिसाब से 370 तक ये जा सकता है। समय लगा सकता है, हो सकता है कि आपको जुलाई तक या फिर अगस्त तक या फिर उसके बाद निफ्टी ऊपर के लेवल पे होगा तो ये 300 को क्रॉस करने की कोशिश कर सकता है। अच्छा खासा तेज़ हो सकता है, तेज़ी बनी रह सकती है। तो ये ऊपर का लेवल आप लोगों को बताया है। और सपोर्ट जो है इसका आप अगर देखेंगे तो 190, 200 और 190 के बीच ये मंथली वाइज, और 170 के आसपास इसका अच्छा खासा सपोर्ट है। क्योंकि देखिए लोअर लेवल पे अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो लोअर लेवल पे कुछ परसेंटेज के हिसाब से बाय करने की कोशिश करिए। तो और निवेश के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो HDFC limited better रहेगा। बट ये है कि कुछ रिस्क ज़्यादा लेना चाहते हैं तो Indiabulls housing को आप लगभग 170 से 190 के बीच अगर मिलता है आने वाले दिनों में तो तब इसमें सोचने की कोशिश करिए। फिलहाल यहाँ भी अगर आपने लिया है तो आप अपना एक टारगेट लगभग 270 का और उसके बाद 300 का एक टारगेट रखिए और समय दीजिए, मगर ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे एक हडल बना हुआ है 260 और 270 के बीच, तो इसको पार करेगा, इसको ऊपर की तरफ बंद होता है तब आप फिर एक तेज़ी 300 क्रॉस करेगा ये, और 330 और उसके बाद 360 से 370 तक जाता हुआ दिख सकता है। कुछ समय बाद, कुछ महीने बाद, 6 महीना 1 साल, ये आने वाले समय में टारगेट हो सकता है। और उसमें से एक ये भी रहेगा कि किस तरह की ग्रोथ हो सकती है। फिलहाल Q1 में तो सभी कंपनियों का दिक्कत रहेगी, बट और जो ऊपर के लेवल पे फंसे हुए हैं अभी उनको होल्ड करने की कोशिश करनी चाहिए Indiabulls housing finance limited में। और जो अभी Trade कर रहे हैं तो आपको ये लेवल और नीचे का सपोर्ट भी आप लोगों को बताया। और रेंज जो है 170 से 270 और 270 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो आपको 330 और 360 तक जाता हुआ दिख सकता है। ये इसके लेवल और टारगेट्स हो सकते हैं, ये इसकी चाल हो सकती है आने वाले समय में। तो लोअर लेवल पे आप मौका भी देख सकते हैं इसमें Indiabulls housing finance limited में। अगर आप इस YouTube channel India Dhiraj Singh को देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करिए। आप लोगों को इसी तरह से इंडिया का जो शेयर मार्केट है, स्टॉक मार्केट है, उसका अपडेट, एनालिसिस सारा कुछ लेटेस्ट देने की कोशिश करते हैं। फिर कोई नया वीडियो लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।